हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारों की कैसे आप अपने Motorola Edge 30 Ultra Android वाइल फोन में आप जो है Accessibility menu setting को आप enable कैसे कर सकते हैं यानि की on कैसे कर सकते हैं और ये Accessibility menu setting जो है enable करने के बाद ये setting कैसे काम करेगी आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जांकारी देने वाला हूँ तो चलिए आपर जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting पेज ओपन करना है तो यहां पर आपका Accessibility menu का यह पेज आजागा इसमें आपको यूज सर्विस के ठीक सामने बटन दे रहा है इस बटन को आपको सेलेक्ट करना है तो यह आपका Accessibility menu का एक new page आएगा इस page को आपको ऊपर स्क्रोल करना है और यहां पर आपका यह अलाओ का option आएगा अलाओ पर आपको सेलेक्ट कर देना है तो यहां पर आपका यह new page आजागा इसमें आपको ओके का बटन प्रेस करना है ओके का बटन प्रेस करेंगे तो आपके mobile phone के नीचे की साइड में यह human tap का बटन एड हो जाएगा ठीक है यह आपका जो है छोटा सा page open होगा ठीक है इस तरीके का इसमें आपको काफी सारे option मिलते है ठीक है जैसे की power का यह आप देख सकते काफी काफी सारे option है इसमें से अगर आप किसी भी option पर अगर आप सिलेक्ट करेंगे तो यह वैसा ही काम करेगा जैसे screenshot पर मैं इस सेलेक्ट कर लेता हूं तो होगा क्या जो मारा current page है उसका यह screenshot आ जाएगा इस तरीके से ठीक है तो यह setting जो है accessibility menu setting आप इस तरीके से use कर सकते हैं इ accessibility menu आपको यहां पर टाइप करना है इस तरीके से तो आपको नीचे की साइड यह accessibility menu का option शो हो जाएगा इससे select करना है इससे होता है कि आपका mobile phone आपको डिरेक्ट इस setting में आपको लेकर आ जाएगा और इस setting को highlight करेगा ठीक है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका बता दिया इस कि मुआ फोन में